आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, केमिस्ट्री, फिजिक्स और बायोलॉजी डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Which one of the following does not produce any digestive enzyme? मतलब यहाँ पे क्वेश्चन में हमसे पूछा है कि नीचे गिवन चार चीज़ों में से कौन सी ऐसी चीज़ है जो बिल्कुल भी कोई डाइजेस्टिव एंजाइम प्रोड्यूस नहीं करती। तो नीचे हमें गिवन है यहाँ पे intestinal mucosa, gastric mucosa, pancreas और लिवर। ठीक है, तो यहाँ पे हमारे पास चार चीज़ें हैं। अब इंटेस्टाइनल म्यूकोसा जो होती है वो इन, वहाँ पे जो जूस प्रेजेंट होता है वो होता है हमारा सकस एंटेरिकस। ठीक है, सकस एंटेरिकस जूस है। गैस्ट्रिक म्यूकोसा में हमारे पास जो वहाँ पे होता है वो है हमारे पास पेप्सिन। ठीक है, तो वो फॉर्म होता है हमारे पेप्सिनोजेन से। ठीक है, तो यहाँ पे आता है हमारा पेप्सिन, जो कि फॉर्म किससे होगा, ये फॉर्म होगा पेप्सिनोजेन से, पेप्सिनोजेन। अब पेप्सिनोजेन जो है वो हमारी इनएक्टिव फॉर्म है और एचसीएल की प्रेजेंस में वो पेप्सिन में कन्वर्ट हो जाती है, तो ये गैस्ट्रिक म्यूकोसा से आता है। पैनक्रियास से हमारे पास मेनली सारे डाइजेस्टिव एंजाइम्स आते हैं, तो वो होते हैं हमारे पैनक्रियाटिक जूस में। ठीक है, तो यहाँ पे आ जाएगा हमारा पैनक्रियाटिक जूस। अब जो लिवर है हमारे को वो देता है bile juice, but bile juice हमारा जो है वो सिर्फ एल्कलाइन मीडियम को बैलेंस करता है और हेल्प करता है हमें इमल्सिफिकेशन ऑफ फैट में। ठीक है, तो ये दो काम वो स्पेसिफिकली करता है डाइजेशन के केस में। तो यहाँ पे हमारे बाइल में कोई भी एंजाइम्स नहीं होते, इसलिए आंसर हमारा इस केस में होगा ऑप्शन डी।
क्लास सिक्स से ट्वेल्थ से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या व्हाट्सएप कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।